आज हम आपको जिस मंदिर के बारे में बता रहे हैं वह मंदिर एक राजा को समर्पित है। इस मंदिर के गर्भगृह में कई सदियों से 11 अखंड दीप जल रहे हैं। आपको बता दें कि यह मंदिर भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र के अवतार Mahishmati नरेश राजराजेश्वर कार्तवीर्य सहस्र अर्जुन का है। वर्तमान में यह मंदिर मध्य प्रदेश के खरगोन जिला मुख्यालय से करीब 60 किलोमीटर दूर नर्मदा नदी के किनारे बसे प्राचीन महेश्वर यानी कि Mahishmati में स्थित है। मंदिर के गर्भगृह में मौजूद शिवलिंग tretayug का बताया जाता है। पुराणों के अनुसार इसी शिवलिंग में भगवान कार्तवीर्य सहस्त्र अर्जुन का अंश समाहित हुआ था, इसीलिए यह मंदिर उनके नाम से प्रसिद्ध है। मंदिर के पुजारी महंत चैतन्य गिरी महाराज बताते हैं कि मंत्र महोदधि पुस्तक, जिसे मंत्रों का सागर कहते हैं, उसमें एक मंत्र है। मंत्र है दीपक प्रिय कार्तवीर्यो मार्तंडो नति वल्लभः, जो बताता है कि भगवान राजराजेश्वर कार्तवीर्य सहस्त्र अर्जुन को दीपक अति प्रिय थे। भगवान को दीपक प्रिय होने से मनोकामनाओं के लिए यहाँ आने वाले भक्त भी अपने साथ दीपक लाते हैं और मंदिर में जलाते हैं। मान्यता यह भी है कि भगवान के दर्शन कर उनके नाम मंत्र का जप करने से खोई हुई वस्तु, गुम हुआ व्यक्ति या फिर खोया हुआ मान सम्मान फिर से मिल जाता है। पुजारी बताते हैं कि मंदिर के गर्भगृह में दीवारों में चुने हुए पत्थरों के ही 11 दीप कुंड बने हुए हैं। कालांतर से ही इसमें शुद्ध घी की अखंड ज्योत जल रही है। इन 11 अखंड दीपों को लेकर किंवदंती यह भी है कि जब भगवान कार्तवीर्य सहस्त्र अर्जुन ने लंकाधिपति Ravan को युद्ध में हराकर बंदी बनाया था, तब रोजाना Ravan को कारावास गृह से बाहर लाया जाता था और दशानन के दसों माथे पर 10 दिए और उसके दोनों हाथों में एक दिया रखकर जलाया जाता था।
ये भगवान कार्तवीर्य sahastrarjuna का मंदिर है जो कि tretayug का बतलाते हैं। ये यहाँ पर जो शिवलिंग है वो बहुत पुरातन है, त्रेता युगीन स्थापित शिवलिंग है और अखंड ग्यारह ज्योति जल रही है मंदिर के अंदर। एक मंत्र महोदधि नाम का की एक पुस्तक है जिसे मंत्रों का सागर कहा जाता है। उसमें पूरे तर्क के साथ सब बताया गया है मंत्रों के बारे में। तो उसमें एक मंत्र है दीप प्रिय कार्तवीर्यो मार्तंडो नतिवल्लभः। कार्तवीर्यार्जुन को दीपक प्रिय है, इसलिए ये ग्यारह दीपक यहाँ पर जल रहे हैं। किंवदंती ये है ग्यारह दीपकों के बारे में कि शाम के समय में Ravan को बाहर निकाला जाता था, उसके दशानन के दस माथों पे दीपक रखे जाते थे और एक दीपक ऐसा हाथ में रखा जाता था, इसलिए ग्यारह दीपक जल रहे हैं।
यहाँ पर आने वाले दर्शनार्थी भी अपनी मनोकामना पूर्ण होने के लिए यहाँ पर प्रतिदिन दीपक अपने घर से लाकर यहाँ पे दीपक लगाते हैं। और ये दीपक जो अंदर जल रहे हैं, यह दीपक दीवार में ही चुने गए हैं, बाहर से दीपक नहीं लगे हैं। और वो पत्थर के जो दीपक हैं वो दीपक जैसे ही बने हुए हैं, यानी किसी समय में इन्हीं पत्थर के दीपकों में दीपक घी डाल के जलाया जाता था।
Local 18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।